हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का बायो स्टडीज यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज का video one of the most important video होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में बात करेंगे कि क्लास ट्वेल्व बायोलॉजी की preparation हम कर रहे हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, मतलब ओवरऑल क्लास ट्वेल्व की पढ़ाई कर रहे हैं। लेकिन ये पढ़ाई करते वक्त mht-CET के एग्जाम की पढ़ाई कैसे करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा। स्टेट बोर्ड का ही पढ़ाई नहीं हो रहा, वहीं पे हमारे बहुत सारे बैकलॉग्स है, उसमें हम mht-CET exam की preparation कैसे करें, ये बहुत स्टूडेंट का मेरे को सवाल आया और इस पे एक वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि स्टूडेंट टेंशन में आ गए हैं, क्योंकि उनको पता है स्टेट बोर्ड के मार्क्स या फिर परसेंटेज के ऊपर उनको अच्छे कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा। mht-CET का परसेंटाइल बहुत ज़रूरी है और वो चाहिए नब्बे के ऊपर, पचानवे के ऊपर परसेंटाइल होगा तो किसी भी कॉलेज में लगभग एडमिशन मिल सकता है। तो उसके लिए क्या करें सर, mht-CET का पढ़ाई कैसे करें? सबसे पहली चीज़, जो स्टूडेंट का स्टेट बोर्ड सब्जेक्ट्स के अंदर थियरी क्लियर है वो mht-CET में अच्छा स्कोर डेफिनेटली कर सकता है। तो अब आप क्लास ट्वेल्थ के थियरी पे फोकस कर रहे हो, आने वाले थियरी एग्जाम के बारे में, क्योंकि एनुअल एग्जाम होगी तो रिटन एग्जाम होगी, थियरी होगी, लेकिन वो थियरी पढ़ते वक्त कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं आपके, और कंसेप्ट क्लियर होंगे तो mht-CET exam में आप एमसीक्यू अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। मतलब आप स्टेट बोर्ड का पढ़ाई कर रहे हो, इसका सीधा सीधा मतलब है कि आप mht-CET का preparation भी कर रहे हो, क्योंकि उसमें आपके कंसेप्ट क्लियर हो रहे हैं। कंसेप्ट क्लियर हो गया तो M S, M C Qs हो वो जल्दी से सॉल्व होंगे, ठीक है। तो ऐसा मत समझिए कि हम सिर्फ क्लास ट्वेल्थ स्टेट बोर्ड का पढ़ाई कर रहे हैं तो mht-CET का पढ़ाई हो ही नहीं रहा, तो आपका पढ़ाई हो रहा है। पहली चीज ये याद रखिए। दूसरा पॉइंट, जब आप पढ़ाई करते हो, जब आप थ्योरी पढ़ते हो, सिर्फ आपको क्या करना है, रोज पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट हर एक सब्जेक्ट के एमसीक्यूज भी सॉल्व करने हैं, ठीक है। उसके लिए आपको लाने पड़ेंगे mht-CET के किताब, बुक्स, और उस बुक से आप रेगुलर अगर दस दस पाँच पाँच अगर एमसीक्यूज आप प्रैक्टिस कर लेते हो तो ये बेस्ट आपके लिए बात होगा। ये दूसरा आपको पॉइंट याद रखना, ठीक है, क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम होने के बाद फिर आपको डेढ़ से दो महीने मिलते हैं एक्स्ट्रा, जिसमें आप mht-CET exam की सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू प्रैक्टिस करते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप वहां पे फिर टोटल अपना पूरा समय एमसीक्यू प्रैक्टिस में दे सकते हो और प्रॉपर वे में उस एग्जाम को टैकल कर सकते हो। तीसरा पॉइंट, अभी से धीरे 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 थोड़े थोड़े एमसीक्यू आप कर रहे हो, बेस्ट बात है। आप थ्योरी पे अच्छा फोकस करिए। अब स्टूडेंट क्या करते हैं कि आपसे ही एमसीक्यू सॉल्व करने लगते हैं और थ्योरी कमजोर हो जाती है। अब मुझे आप बताइए, जब क्लास ट्वेल्व का आपका एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद सीईटी के एग्जाम होगा, क्या उस टाइम पे आप थ्योरी कर पाएंगे? नहीं, उस टाइम पे थ्योरी के लिए काम नहीं होता। उस टाइम पे दो ही चीज होती है, एक रिवीजन और दूसरा एमसीक्यू प्रैक्टिस, जिसे हम मॉक टेस्ट कहते हैं। तो थ्योरी में रिवीजन, मॉक टेस्ट, थ्योरी में रिवीजन, मॉक टेस्ट, थ्योरी में रिवीजन, मॉक टेस्ट, यही चीज चलेगी आपका बोर्ड एग्जाम होने के बाद, क्योंकि वहां पे गड़बड़ है।
उसके बाद फिर से अगर आप थ्योरी का टॉपिक पढ़ने जाओगे तो बहुत समय जाएगा, आपको लगेगा कि मैं इतना समय अगर इसको दूंगा तो एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर कब कर पाऊंगा, एमसीक्यू की प्रैक्टिस करने के बाद जो मिस्टेक्स होती है उसको कैसे आइडेंटिफाई कर पाऊंगा, और आइडेंटिफाई करने के बाद उस पर काम पे काम भी कैसे कर पाऊंगा। तो इसके कारण अब जो चल रहा है बेस्ट है, पहले थ्योरी क्लियर करो बेस्ट तरीके से, अभी थोड़े थोड़े side by side MCQ practice चलने दो, और जब क्लास ट्वेल्व एग्जाम हो जाएगा उसके बाद टोटली हंड्रेड परसेंट फोकस करेंगे MHT CET के ऊपर, ठीक है। अब ये सब करने के लिए एक रिवीजन परफेक्ट होने के लिए आपको चाहिए नोट्स, क्योंकि आप बुक से नहीं पढ़ सकते। जब आप MHT CET exam देने जाओगे, सपोज कर लेते हैं आपका पीसीबी ग्रुप है, तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, इसमें इलेवंथ प्लस ट्वेल्थ के चैप्टर्स होते हैं, वो सब आपको याद करके जाना होता है, ठीक है। जैसे बायोलॉजी के पेपर में बोर्ड एग्जाम के बायो का ही पढ़ाई करके जाना है, लेकिन पीसीबी में जब MHT CET का एग्जाम होगा तीनों भी सब्जेक्ट का पढ़ाई करके जाना है। तो जिसका ज़्यादा प्रैक्टिस, जिसका ज़्यादा रिवीजन, जिसके पास शॉर्ट नोट्स, वही एग्जाम को टैकल कर सकता है। ये चीज़ याद रखिए, चीटिंग वगैरह वो पॉसिबल नहीं है, इधर हो ही नहीं सकता, और होगा भी तो आपका स्कोर आएगा नहीं। तो सिंपल चीज़ है, एक गोल्डन पॉइंट जाते जाते आपको दे रहा हूँ, वो ये है कि जो स्टूडेंट ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेगा, जो ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करेगा, वही एग्जाम में अच्छा स्कोर करेगा। क्योंकि होशियार तो हर एक है, हर एक स्टूडेंट होशियार है, ब्रेन तो सबको सिमिलर है, लेकिन प्रैक्टिस, रिवीजन, डिटर्मिनेशन, डेडिकेशन और कंसिस्टेंसी, यही आपका रिजल्ट तय करती है, ठीक है। इसके साथ ही साथ आपको पता है कि हम क्लास ट्वेल्व बायोलॉजी के लिए विनर बैच हमारे ऐप के ऊपर रन कर रहे हैं। उस विनर बैच के अंदर हम बायोलॉजी एकदम बेस्ट तरीके से ले रहे हैं, डिटेल तरीके से। ऐसा बायोलॉजी आपको कहीं पे नहीं मिलेगा, कोई भी नहीं पढ़ा रहा होगा। आप हमारे यूट्यूब के वीडियोस देख सकते हो, उससे आपको पता चलेगा। और जब हमारी कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं, फिर MHT CET में चुटकी में आंसर्स लाते हैं स्टूडेंट्स, मार्क्स लाते हैं स्टूडेंट्स। आई होप ये वीडियो से वो समझ में आया होगा। एक शॉर्ट वीडियो में मैंने आपको डिटेल में और एक क्लियर पाथ पे बता दिया कि आप क्या कर रहे हो, आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ ही साथ अगर MHT CET exam से रिलेटेड आपके और भी कुछ डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.